नमस्कार, संग में आपका स्वागत है। मैं हूं संदीप तायल। सबका साथ सबका विकास, मोदी सरकार की विकास यात्रा में हर किसी मंत्रालय ने अपने अपने विजन को लेकर एक खाका तैयार किया है। जी हाँ, हम अगर बात करें उस विजन की तो उस विजन में पर्यावरण मंत्रालय ने भी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। क्या कुछ भूमिका रही अभी तक पर्यावरण मंत्रालय की और क्या कुछ अगले आने वाले समय के लिए, क्योंकि 5 जून को पर्यावरण दिवस है, तमाम चीज़ों पर बात करने के लिए हमारे साथ जुड़े हैं देश के पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर जी। प्रकाश जी, आपका इस कार्यक्रम में स्वागत है। सर, आपसे जानना चाहेंगे पर्यावरण मंत्रालय की अभी तक की प्रमुख उपलब्धियां क्या-क्या रही हैं और किस विजन के साथ पर्यावरण मंत्रालय अपनी योजनाओं को आगे बढ़ा रहा है?
सबसे बड़ी उपलब्धि है कि ये मंत्रालय एक रोड़ा डालने वाला मंत्रालय के रूप में पहचाना जाता था। इसको लोग स्पीड ब्रेकर मंत्रालय कहते थे। प्रोजेक्ट्स सालों साल पड़े रहते थे, लेन देन होने के बाद वो मंजूर होते थे। ये करप्शन का अड्डा बना था, एक निगेटिव माइंडसेट थी, ग्रोथ रुकी थी, एक लाइसेंस परमिट कोटा राज था। हमने उस रूप को बदला। हमने नौ महीने में एक सफलता सबसे बड़ी पाई वो कि इसका स्पीड ब्रेकर मंत्रालय का रूप बदल के हमने फैसिलिटेटर, आपका उद्योग का सफ़र आसान करने वाला, क्योंकि उद्योगों से ही आम आदमी को रोज़गार मिलता है, वहाँ वस्तुओं की आपूर्ति होती है, उस विभाग का विकास होता है, तो उस विभाग के विकास के लिए, रोज़गार के लिए जो भी प्रोजेक्ट्स मदद करने वाले हैं उनका रास्ता हमने आसान किया। किसी भी पर्यावरण के संवर्धन और संरक्षण के विषय में कोई समझौता नहीं किया। हमने नारा दिया, बिना विनाश विकास, और हमने नारा दिया कि पर्यावरण की रक्षा और विकास दोनों साथ साथ। जो मंत्रालय पहले लाइसेंस परमिट कोटा राज कहलाता था, अब उसको हम लोगों का आंदोलन का एक मुख्य केंद्र बना रहे हैं, क्योंकि पर्यावरण का मंत्र हमने दिया है साफ सुथरी हवा, साफ सुथरा पानी, साफ सुथरा पर्यावरण, साफ सुथरी ऊर्जा और ज़्यादा हरित, ज़्यादा हरा भरा भारत। ये पांच मुद्दे हमने तैयार किए हैं और उसके आधार पे हम इसको आगे ले जाना चाहते हैं। तो मुझे लगता है यही सबसे बड़ी सफलता और इसका परिणाम सब में दिखने पड़ा। डीले समाप्त हो गए, पारदर्शिता लाई, ऑनलाइन एप्लीकेशंस आने लगे, ऑफिस ऑफिस का खेल बंद हो गया और उससे आगे जाकर हमने इसमें नीतियों के आधार पर निर्णय करने शुरू किए और निर्णयों की ताकत विकेंद्रीकरण की हमारे विभागीय अधिकारियों को दे दिया या राज्यों को दे दिया। तो ये हमने बेहतर एक प्रयास किया है। तो इसलिए कोई भी अभी प्रोजेक्ट्स बड़ा हमारे पास पेंडिंग नहीं है।
आने वाले समय में पाँच जून को जो एनवायरमेंटल डे है उसको लेकर पर्यावरण मंत्रालय की क्या क्या तैयारियां हैं?
नहीं, निश्चित रूप से हम मानते हैं कि पाँच जून को लगभग हमारा एक साल पूरा होगा और इसलिए हम मानते हैं कि एक साल में जो एक ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस और पर्यावरण रक्षा की नई पहल इसके रूप में उसको हम सामने ला रहे हैं। हमारा विजन पक्का है, हमारा मिशन पक्का है, हमने टीम भी तैयार की है। पहली दफ़ा मंत्रालय में चिंतन शिविर हुए हैं, बंगलोर में हुआ, भोपाल में हुआ और अभी गुवाहाटी में हो रहा है। तो ये हर जगह 10-11 राज्यों के जंगल वन के वन विभाग के अधिकारी और पर्यावरण विभाग के अधिकारी और हमारे वैज्ञानिक सब 200 अधिकारी इकट्ठा होते हैं, उसमें से 60-70 लोग बोलते हैं, उनके सुझाव हम सुन रहे हैं और एक टीम का माहौल तैयार किया है। तो टीम भी तैयार है, विजन भी क्लियर है, मिशन तैयार है और मोदी जी का नेतृत्व है। और इसलिए 6 और 7 तारीख को हम एक राष्ट्रीय परिषद का आयोजित कर रहे हैं जिसमें सभी राज्यों के पर्यावरण और एवं वन मंत्री आएंगे, संबंधित अधिकारी आएंगे और 2 दिवसीय विचार गोष्ठी में हम जो कानून में, प्रक्रियाओं में, पद्धतियों में, तौर तरीकों में और नियमों में जो बदलाव करने हैं उसको एक बार फाइनल रूप देंगे और फिर संसद के सामने नए बिल हम लाएंगे।
जी हाँ, जैसे आपने तमाम चीज़ें बताई कि किस तरीके से पर्यावरण मंत्रालय नई चीज़ें कर रहा है, चाहे वो कार्यशाला का आयोजन हो या फिर देश के तमाम जो बुद्धिजीवी वर्ग है, चाहे वो वैज्ञानिक वर्ग है, तमाम जो आम से लेकर खास व्यक्ति पर्यावरण मंत्रालय की जो योजनाएं हैं उनको अमली जामा पहनाने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं। इस भूमिका को किस तरीके से आम व्यक्ति अपने साथ जुड़ा महसूस कर सकता है, क्या वो एक, एक आम व्यक्ति किस तरीके से पर्यावरण में परिवर्तन ला सकता है, उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
देखो, पर्यावरण के रक्षक हम सब नागरिक हैं। हम पंचतत्वों की बात करते हैं तो हमारा आकाश, वायु, जल, अग्नि और पृथ्वी, ये सब साफ सुथरी रहे ये प्रदूषण से मुक्त रहे। स्वच्छ हवा, स्वच्छ पानी, स्वच्छ ऊर्जा, स्वच्छ पर्यावरण, ये काम केवल सरकार और नियमों से नहीं होता। नियम और कानूनों की धड़ल्ले से कोई उल्लंघन करता है तो उसकी चौकसी जनता को करनी है। जनता ने अगर ऐसे वीडियो निकालेंगे जहां पर्यावरण की हानि हो रही है तो उस पर हम कार्रवाई करेंगे और वो हमें भेजते रहे। लोगों की कल्पनाओं को भी हम पुरस्कार देंगे, ऐसे एक्शंस को भी पुरस्कार देंगे। और इसलिए मुझे लगता है कि एक नई पहल के साथ मोदी जी के नेतृत्व में ये सरकार चली है, तो एक इस मंत्रालय का पूरा निगेटिव रूप जाके एक जनसहभागिता से आगे बढ़ने वाले मंत्रालय को हम पेश करेंगे।
ये थे हमारे साथ पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर। उन्होंने बताया कि किस रूपरेखा को साथ लेकर पर्यावरण मंत्रालय ने अभी तक नौ महीनों में काम किया है और आने वाले समय में क्या कुछ योजनाएं हैं जिससे कि आम और खास व्यक्ति उसमें जुड़कर देश के पर्यावरण को और अच्छा और सुदृढ़ बना सके। आज के इस कार्यक्रम में इतना ही, हमें आज्ञा दीजिए, धन्यवाद।